भारत की स्टार वेटलिफ्टर Mirabai Chanu पर अब हर देशवासी फिदा है। आखिर क्यों ना हो, उन्होंने टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए नया इतिहास जो रच दिया। इस वेटलिफ्टर ने उनचास किलो भार वर्ग में 202 किलो वजन उठाकर देश की झोली में सिल्वर मेडल डाल दिया। इन ओलंपिक खेलों में यह भारत का पहला मेडल भी है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि Mirabai Chanu का सपना वेट लिफ्टर बनने का नहीं, बल्कि एक तीर अंदाज बनने का था। अपने सपने के लिए वह तेरह साल की उम्र में ट्रेनिंग के लिए इम्फाल के साई सेंटर भी पहुंच गई। लेकिन उन दिनों इम्फाल में आर्चरी की कोई सुविधा नहीं थी, जिसके चलते उन्होंने अपना यह इरादा बदल दिया। चानू ने एक इंटरव्यू में बताया कि वह आर्चरी का खेल इसलिए चुनना चाहती थी क्योंकि यह बहुत ही साफ सुथरा खेल है, जिसमें कपड़े बिल्कुल भी गंदे नहीं होते। साफ सुथरा खेल चुनने की वजह यह थी कि उनके सभी भाई और चचेरे भाई फुटबॉल खेला करते थे, लेकिन जब भी वे शाम को घर पहुंचते थे तो उनके कपड़े बहुत गंदे होते थे, इसलिए वह ऐसा खेल खेलना नहीं चाहती थी जो साफ सुथरा हो, इसलिए आर्चरी उन्हें भाने लगा। लेकिन जब आर्चरी के लिए उन्हें सुविधाएं नहीं मिली तो इस दौरान उनकी नज़र वेट लिफ्टिंग के कुछ वीडियोस पर पड़ी। ये वीडियो क्लिप्स देश की पूर्व वेट लिफ्टर कुंजा रानी देवी के थे। इंटरनेशनल लेवल पर कई मेडल अपने नाम कर चुकी कुंजा रानी ने Mirabai Chanu को भी अपने खेल का मुरीद बना लिया और उसी दिन से मीराबाई ने वेट लिफ्टर बनने का फैसला किया। इसके बाद एक बार फिर वह साई के वेट लिफ्टिंग ट्रेनिंग सेंटर में गई और किस्मत से यहाँ उन्हें अनीता चानू मिल गई, जिसने इस खेल में उन्हें लाने का अहम रोल निभाया। यह मीराबाई की सच्ची लगन का ही नतीजा है जो उन्होंने ओलंपिक में सिल्वर मेडल अपने नाम किया है। उनका घर कोचिंग सेंटर से 20 किलोमीटर दूर था और वो ट्रक में लिफ्ट लेकर या साइकिल से रोजाना वहां पहुंचती थी। बारिश आए या तूफान, मीराबाई कभी अपनी ट्रेनिंग नहीं छोड़ती थी।